अध्याय पंदरा और उसके नाम के अंक पर जयवंत हुए थे उन्हें उस काज के समुद्र के निकट परमेश्वर की विणाओं को लिये हुए खड़े देखा और वे परमेश्वर के दास मुसा का गीट और मेम्ने का गीट गागा कर कहते थे कि हे सर्वशक्ति मान प्रभू परमेश्वर तेरे कारे बड़े और अग्वत है हे युग-युग के राजा तेरी चार ठीक और सच्ची है हे प्रभू कौन तुझसे न डरेगा और तेरे नाम की महिमा न करेगा क्योंकि केवल तू ही पवित्र है और सारी जातियां आका तेरे सामने तन्वत करेंगी क्योंकि तेरे नियाय के काम प्रगट हो गए है और उसके बाद मैंने देखा कि स्वर्ग में साक्षी के तंबू का मंदिर खोला गया और वो सातों स्वर्ग दूत जिनके पास सातों विपत्तियां थी शुद्ध और चमकती हुई मनी पहने हुए छाती पर सुनहले पटके बाधे हुए मंदिर से निकले और उन चारों प्राणियों में से एक ने उन सात स्वर्ग दूतों को परमेश्वर के जो युगान उ युग जीवता है प्रकोप से भरे हुए सात सोने के कटोरे दिये और परमेश्वर की महिवा और उसकी सामर्थ के कारण मंदिर धूएं से भर गया और जब तक उन सातों स्वर्ग दूतों की सातों विपत्यां समाप्त ना हुई तब तक कोई मंदिर में ना जा सका झाल